Bright Future School of Studies.
Hello everyone, today I am teaching question answer of chapter fifth of science. Okay, आज मैं आपको साइंस के फिफ्थ चैप्टर के क्वेश्चन आंसर पढ़ा रही हूँ। So which is our fifth chapter? Plants in the surroundings, है ना। इट मीन्स हमारे चारों तरफ क्या है, हमारे चारों तरफ क्या है, प्लांट्स हैं। ओके, मैंने आपको ये चैप्टर जो है बिफोर दिस वीडियो में एक्सप्लेन कर दिया है, सभी ने वीडियो देख लिया होगा। आई थिंक सभी को चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा। सो, अब मैं आपको क्वेश्चन आंसर पढ़ाने जा रही हूँ। So now let's start our work. Okay, our first question is what is the main D I double F E R E N C E difference B E T W double E N between the root and shoot of a plant. Okay, अब मैंने आपको वीडियो में बताया था कि जो प्लांट होता है, प्लांट के पास कितने पार्ट होते हैं, टू पार्ट्स होते हैं। ओके, एक रूट और दूसरा शूट, दो पार्ट होते हैं उसके पास। तो जो रूट होता है और शूट दोनों में क्या डिफरेंस है वो इस क्वेश्चन में हमसे आस्क किया है। It's answer is the part of the plant that G R O W S grows B E L O W below the ground is called the root. Okay, the part of the plant that grows below the ground is called the root. Okay, it means क्या, जो प्लांट होता है उसका जो भी पार्ट ग्राउंड के नीचे होता है ना, उसे हम क्या कहते हैं, रूट कहते हैं। And now next shoot. Shoot it means the part of the plant that grows above the ground. Okay, it means क्या, ग्राउंड के ऊपर है ना, इज कॉल्ड द शूट। जो भी प्लांट है उसका जो पार्ट ग्राउंड के ऊपर होता है उसे हम क्या कहते हैं, शूट कहते हैं। Got it. Now next, name any two roots that we eat. Okay, अब आपको ऐसे टू रूट्स के नाम बताना है जिन्हें हम ईट करते हैं। वीडियो में बताया है मैंने आपको कौन-कौन से होते हैं रूट प्लांट जिनको हम ईट करते हैं, जिनमें फूड स्टोर होता है। हाँ, याद आया, रेडिश, कैरोट, टर्निप, है ना। सो हमें तो सिर्फ टू ही नेम बताना है। So we eat the root of R A double D I S H radish and C A double R O T carrot. Okay, कौन सी रूट है जिन्हें हम ईट करते हैं? रेडिश और carrot. Now next is write two F U N C T I O N S functions of the stem. Stem के आपको टू फंक्शंस बताना है। ओके, क्या फंक्शंस होता है स्टेम का, क्या वर्क होता है? So the function of a stem are, क्या वर्क होता है स्टेम का, वो क्या करके रखती है? प्लांट को स्ट्रेट रहने में हेल्प करती है ना। So S T R O N G strong and W O double D Y woody stem H O L D S holds the plant S T R A I G H T straight. Okay, stem जो है वह प्लांट को सीधे खड़े रखने में हेल्प करती है। कौन सी stem? Strong and woody stem. Okay, now next it B E A R S bears B R A N C H E S branches L E A V E S leaves F L O W E R S flowers and buds. It means branches, leaves, flowers, buds कहाँ रहते हैं ये सब? सभी प्लांट पर रहते हैं, प्लांट पर ग्रो होते हैं। तो जो स्टेम है वो इन सब चीज़ों को भी बियर करती है ना, स्टेम पर ही तो होते हैं ना ये सारी चीज़ें। ओके, आगे आंसर समझ में आपको। Now next is W H Y Y A R E R leaves I M P O R T A N T important F O R for plants. Why are leaves important for plant? Okay, जो लीव्स हैं वो प्लांट के लिए इम्पोर्टेंट क्यों होती है? अब मैंने आपको वीडियो में लीव्स स्ट्रक्चर बताया था। क्या है लीव्स प्लांट के लिए, क्या होती है लीव्स? किचन बताया था ना, लीव्स जो है वो प्लांट का क्या है? किचन है ना, उसे तो फूड फैक्ट्री भी कहते हैं। तो अब ये क्यों नीड होती है इसकी प्लांट को, क्यों इम्पोर्टेंट है प्लांट के लिए? So leaves are important for plants B E C A U S E because they make food for the plant. क्योंकि ये जो लीव्स होती है वह प्लांट के लिए क्या करती है? फूड मेक करती है ना, फूड बनाती है, इसलिए तो इसे फूड फैक्ट्री कहते हैं, है ना। Now next is what is the functions of S double E D seed leaves. Okay, seed leaves का क्या फंक्शन होता है? So answer is seed leaves store food for the seed. Okay, जो सीड लीव्स होती है वो सीड के लिए क्या स्टोर करती है? फूड स्टोर करती है। और वो किस चीज़ में यूज आता है? To use when it grows into a new plants. किस चीज़ में यूज आता है? जब वो सीड न्यू प्लांट में ग्रो होता है ना, तो वो जो फूड स्टोर करती है वो उस चीज़ में यूज आता है। Got it? Now next is what is G E R M I N A T I O N germination. Germination क्या है?
वीडियो देखा था आपने जब मैंने आपको चैप्टर एक्सप्लेन किया है, उसमें मैंने आपको जर्मिनेशन भी एक्सप्लेन किया था विथ पिक्चर, है ना, कि जब हम कोई सीड कहाँ under the ground, it mean soil में डालते हैं उसे ग्रो करने के लिए, और उसे प्रॉपर वे में एयर, वाटर एंड सनलाइट मिलती है तो वो जो सीड है वो ग्रो होता है बेबी प्लांट में। और उसकी अगर जो चीज़ की उसे नीड है, एयर, सनलाइट, वाटर, वो उसे प्रॉपर वे में कंटिन्यू मिल रहा है तो वो बेबी प्लांट धीरे धीरे ग्रो हो हो के एक बिग ट्री भी बन जाता है। और इसी प्रोसेस को क्या कहते हैं? जर्मिनेशन कहते हैं। So answer is when a seed G E T S gets E N O U G H enough air, water and W A R M T H warmth, the baby plant B E G I N S begins to grow. This is called germination. Got it? समझ में आ गए आपको सारे क्वेश्चन आंसर। अब आपको क्या वर्क करना है, वही हर बार की तरह ये जो क्वेश्चन आंसर है ये अपनी साइंस कॉपी में राइट करने हैं। राइट करने के बाद मुझे पिक सेंड करना है और इन्हें लर्न भी करना है। Got it? Thank you.